आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है, A B C are partner sharing profits और loss in the ratio two is to three is to four. A retires, ठीक है, ए रिटायर कर गया। आफ्टर एज RETIREMENT, RETIREMENT के बाद B and C agreed to share profit और loss in the ratio of three is to four in future. मतलब कि नया जो शेयरिंग रेशियो है आपका, profit sharing ratio है वह थ्री इज टू फोर है। आपको पता करना है कि गेनिंग रेशियो कितना है। तो ऑप्शन ए है two is to three, option B है four is to three, option C three is to four and final option है वन इज टू वन। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अगर देखें कि गेनिंग रेशियो का फॉर्मूला क्या है, गेनिंग रेशियो, गेनिंग रेशियो बराबर क्या होता है, देखिए gaining ratio equal new ratio या फिर बोल सकते हैं न्यू जो शेयर, वहाँ से अगर ओल्ड जो रेशियो या फिर ओल्ड जो शेयर है उसको अगर सब्सट्रैक्ट कर देंगे, माइनस कर देंगे तो आपका गेनिंग रेशियो निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कौन रिटायर कर रहा है, ए रिटायर कर रहा है, तो बी और सी का ओल्ड रेशियो कितना है, ओल्ड रेशियो, ठीक है, यहाँ पर ओल्ड रेशियो लिख दिया। ठीक है, फिर देखिए बी का ओल्ड रेशियो कितना है, बी का जो ओल्ड रेशियो होगा वो होगा टू और थ्री फाइव और फोर नाइन, मतलब कि थ्री बाई नाइन हो जाएगा बी का ओल्ड रेशियो। ठीक है, और देखिए सी का ओल्ड रेशियो कितना होगा, सी का जो ओल्ड रेशियो होगा वो होगा four by nine, four by nine ये हो जाएगा ओल्ड रेशियो बी और सी का। ठीक है, फिर देखिए नया रेशियो जो है मतलब कि न्यू शेयर या फिर बोल सकते हैं न्यू रेशियो, ठीक है, तो ये बी का कितना है, देखिए बी का जो है यहाँ पर हम देख सकते हैं थ्री इज टू फोर, मतलब कि बी और इज टू सी है थ्री इज टू फोर, तो बी का कितना हो जाएगा आपका, बी का हो जाएगा आपका थ्री बाई सेवन। ठीक है, बी का हो जाएगा आपका थ्री बाई सेवन एंड सी का जो हो जाएगा आपका फोर बाई सेवन हो जाएगा। ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका न्यू रेशियो। तो गेनिंग रेशियो यहाँ से निकल सकते हैं हम लोग, तो गेनिंग रेशियो या फिर गेनिंग शेयर बोल सकते हैं। ठीक है, तो बी का कितना हो जाएगा, देखिए बी का देखिए न्यू जो है वो है three by seven, three by seven minus यहाँ पर हम देख सकते हैं थ्री बाई नाइन है उसका ओल्ड रेशियो, तो यहाँ पर थ्री बाई नाइन लिख दिया।
फिर देखिए सात नौ सिक्सटी थ्री हो जाएगा एलसीएम, नौ तीन सत्ताईस माइनस नौ सात सात तीन ट्वेंटी वन, मतलब कि यहाँ पर आ जाएगा आपका सिक्स बाई सिक्सटी थ्री, ठीक है। और देखिए यहाँ पर सी का भी निकल सकते हैं, यहाँ पर सी का कितना होगा, सी का फोर बाई सेवन आपका ओल्ड रेशियो न्यू रेशियो है, माइनस फोर बाई नाइन है, ठीक है। यहाँ पर भी सिक्सटी थ्री हो जाएगा और सात नौ थर्टी सिक्स नौ सात ट्वेंटी एट, मतलब कि यहाँ से अगर माइनस करें थर्टी सिक्स से ट्वेंटी एट मतलब कि एट बाई सिक्सटी थ्री हो जाएगा। तो रेशियो कितना आएगा देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम लिख देंगे B is to C, तो B is to C कितना आ गया six by sixty three is to eight by sixty three, तो सिक्स इज टू एट आ जाएगा ना, क्योंकि सिक्सटी थ्री और सिक्सटी थ्री जो है ये आपस में कट जाएगा, तो इसको छोटा करने से क्या आ जाएगा थ्री इज टू फोर, ये आपका करेक्ट आंसर है, फाइनल आंसर है, ठीक है। तो थ्री इज टू फोर मतलब कि अगर ऑप्शन देखें तो ऑप्शन सी आपका हो जाएगा correct answer three is to four. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।